BITS Ltd company के ऊपर चर्चा कर रहे होंगे हम लोग इस वीडियो में, जो कंपनी एक साल में लगभग 1600 प्रतिशत से ज़्यादा का रिटर्न दे चुकी है निवेशकों को। आपको लगता है क्या कि इतना रिटर्न देना जेन्युइन हो सकता है? कंपनी सिर्फ अपने ऑपरेशनल रिजल्ट के दम पे लाके दी होगी? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो खास इसलिए भी है क्योंकि इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए एक स्पेशल अनाउंसमेंट करने वाला हूँ, और वो अनाउंसमेंट ये है कि अपनी फैमिली दस हज़ार लोगों की बहुत जल्द पूरी होने वाली है। तो इस अवसर पे हम लोग एक वीडियो लेके आएंगे हर संडे, जहाँ पे हम आप लोगों के लिए पांच ऐसी कंपनियों को पिक करेंगे जिसकी इंट्रिंसिक वैल्यू उसके शेयर के भाव से नीचे हो वैल्यू इन्वेस्टिंग करने के लिए, और कंपनी की पोटेंशियल काफ़ी बढ़िया हो जो आपको multibagger return लाके लंबे अवधि में दे। तो आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि आप ये अपॉर्चुनिटी को मिस ना करें। लौटते हैं BITS Ltd पे। सबसे पहली चीज़ कि ये जो कंपनी है ये अपने क्लाइंट्स को IT services provide करती है, और इनके क्लाइंट्स बस वही हैं जो कि एजुकेशनल ट्रेनिंग वगैरह देते हैं अपने क्लाइंट्स को। कंपनी के भीतर बहुत ग्रोथ नहीं है। ये जो शेयर के भीतर जो प्राइस एप्रिसिएशन देखने को मिली है ये ऑपरेटरों का नतीजा है। ऑपरेटरों के दम पे इस कंपनी के शेयर में स्पाइक आई है। बाकी इसके ऑपरेशनल रिजल्ट इतने अच्छे नहीं है कि ये कंपनी आपको लंबे अवधि में बहुत बढ़िया रिटर्न ला के दे दे। 2022 की तुलना अगर 2023 के वित्तीय वर्ष से आप करेंगे तो आप पाएंगे कि कंपनी के भीतर बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं हुई है। साथ ही साथ शुद्ध लाभ की बात कर ले तो कंपनी ने लाभ भी नहीं कमाया है वित्तीय वर्ष 2023 में। ओवरऑल कंपनी को चलना ही है शुद्ध लाभ के दम पे। अगर वही चीज़ नहीं आएगी तो कंपनी कब तक सर्वाइव करेगी? चलिए इस बात को आप ऐसे समझिए कि आप एक दुकान चला रहे हैं, छोटा सा दुकान है किराने का। उस दुकान में अगर आप लाभ ही ना कमा पाए, लगातार नुकसान हो रहा हो, तो एक ना एक दिन आप दुकान को बंद कर ही देंगे। सेम वही चीज़ कंपनी के साथ भी होती है। बहुत सारी कंपनियां बंद हो जाती हैं, डिलिस्ट हो जाती हैं, यही सब रीज़न होता है। कंपनी के ऊपर कर्जा रहता है, कंपनी कर्ज को चुका नहीं पाती है। अच्छी बात यह है कि BITS Ltd के ऊपर कोई कर्ज नहीं है। यही बात बता बता के और शेयर के भाव बढ़ रहे हैं, आप निवेश कर दीजिए, कह कह के आपके सोकॉल्ड इन्फ्लुएंसर आपसे इसमें निवेश करा रहे हैं। तो स्विंग ट्रेड अगर आप ले रहे हैं तब तो बढ़िया है, तब आप टाइम टाइम पे अपनी प्रॉफिट बुकिंग करते रहिएगा। मैं ये बात इंपावर इंडिया के शेयर को जो खरीद रहे थे उनके लिए भी मैं बोल रहा था कि बहुत ज़्यादा वेट नहीं करना है कि जब तक इतना रिटर्न नहीं मिलेगा तब तक हम नहीं निकलेंगे। जब भी रिटर्न मिल जाता है आठ प्रतिशत दस प्रतिशत का तो एग्जिट मार के निकलिए, फिर सेंटीमेंट देखिए कैसा चल रहा है, फिर निवेश कीजिए। इसके अलावा ना ही प्रॉफिट ग्रोथ रेट अच्छा है, ना ही सेल्स ग्रोथ रेट बढ़िया है, ना ही इक्विटी पे जो रिटर्न आ रहा है वो बढ़िया है, ना ही जो मार्केट में कंपनी पैसा लगा रही है वो रिटर्न लेके आ पा रही है। तो बहुत ज़्यादा उम्मीद आप रखिएगा मत। और आपकी उम्मीद इस तरह भी मैं तोड़ देता हूँ थोड़ा सा कि कंपनी के जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है, यहाँ पे प्रमोटर तो है कंपनी के भीतर, अच्छी बात है, लेकिन म्यूचुअल फंड ना ही डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन ना ही फॉरेन इंस्टीट्यूशन, इन लोगों को कोई मतलब नहीं है। जो थोड़े से रिस्पॉन्सिबल हैं, जो दूसरे के पैसे लेके बैठे हुए हैं, हार्ड अर्न मनी को कमा के जो लोगों ने पैसे दिए हैं इन इंस्टीट्यूशन को, उनने तो यहाँ पे पैसे नहीं लगाए। उनको पता है कि इस कंपनी में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल नहीं है, ऑपरेशनल रिजल्ट नहीं ला रही है। और ये जो होते हैं ना इंस्टीट्यूशंस, इनके पास बहुत सोर्सेज होती हैं इनसाइडर इन्फॉर्मेशन को एक्सेस करने के लिए।
इस कंपनी से उनको कोई ऐसी पैसे की खुशबू नहीं मिली, इसलिए उन्होंने पैसे नहीं लगाए। तो रिटेल निवेशकों को थोड़ा सा सावधान रहने की जरूरत है और बहुत ज़्यादा बुलिश नहीं होना है। पैसे आप लगा रहे हैं, लगाइए, अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श ले लीजिए। मेरी राय अगर आप लेंगे तो मैं आपको बस इतना बोलूँगा कि कि आप इस शेयर को खरीद रहे हैं तो टाइम टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिएगा और ये शेयर डाउन ट्रेंड में चल रहा है तो स्टॉप लॉस लगा के भाई अपने पैसे को निकाल दीजिएगा। बहुत ज़्यादा वेट मत कीजिएगा कि कंपनी का शेयर फिर से ऊपर आएगा तो हम पैसा बना लेंगे, और एवरेजिंग नहीं करना है ऐसे शेयरों में। ये वीडियो अच्छा लगा हो, बातें मेरी समझ में आ गई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये चैनल आप ही लोगों का है। धन्यवाद।